कि असलाम लेकुम आज हम लोगों ने डेरिवेशन का करना है एक्सपोनेंशन फंक्शन की डेरिवेशन कि फंक्शन क्या होता है एक की फार्म में होते हैं कि यह यह पर कोई भी पावर हो सकते है एक्स हो सकता है एक्स हो सकता है यह यहां पर आपकी पास पर जो है उसी वह मैंने कोईस्टन किया है फाइफ एफ इससे पहले हम लोग थोड़ा इसी वह लोग लेते हैं एक्स की डेरिवेशन क्या होती है हमारे पास अगर यहां पर एक्स है तो इसकी ई x यहोगा और साथ डेरिवेशन दी ओबर डी एक्स यह वाला एक्स साथ इसकी डेरिवेशन रहेंगे अब जैसा कि मैंने बताया एक्स की डेरिवेशन हमेशा वान के इक्वल होती है तो यह हमारे पास बैसे ही प्लस वान तो क्या होगा इसका डी वाई ओवर सॉरी डी वाई ओवर दी एक्स और दी ओवर दी एक्स एक्स केयर प्लस बान अब यहां पर क्या होगी एक्स केयर की डेरिवेशन रहेंगे तो भी एक्स केयर प्लस यह कॉंस्ट्रेंट यह तो इसकी डेरिवेशन जीरू हो जाएगे कि अब बाता है यह इसकी लेंगे पहले तो यह एसेटी जा जाएगा अब डेरिविशन एक्सक्रेर की लेंगे एक्सक्रेर की जैसे हम लोगों ने पहले भी इछले दू तीन रेक्ट्टर में किया तो उसकी क्या है टू एक्स यह जागी टू एक्स ए एक्स केर यह हमारे पास होगी है exponential function की derivation अब आपका एक past paper का question है 5e2x2 यहाँ पे x तो as it is जैसे पहले हम लोगों ने किया है यहाँ पे वैसी है बट इसके साथ 2x आगे अब लोगों ने क्या करना है इसको सबसे पहले लेट करना है वाइक एक प्लस तू आगे क्यों को डी वाइवर डी एक्स इक्वाल टू टी ओवर डी एक्स पाइव टू एक्स प्लस तू अब इसका derivation अलादा करेंगे तो एक तो फाइव को जाएका फाइव टू एक्स प्लस डी ओवर डी एक्स यहाँ पे फाइव मिल्टिप्लाय हो रहा है तो फाइव को हम लोग ले लेंगे और इटू एक्स की derivation लेंगे इटू एक्स एज़ेगा जैसे मैंने पहले बताया है बट जो उपर हमारे पास पावर है हमने उसका भी derivation करनी उसकी भी derivation करनी है और जैसे के constant की 0 होती है तो यह 0 हो जाएगी अब यहोगा 5E2X और यह 2X है वैसी प्लास जीरो 5 to 10 XE2X मार पस यह आता है आंसर इस कोस्टिम का यह होगा एक्सपोनेशन फॉक्शन की आगे मारे पास लोग दित्थम की कि अब लोग दित्थम की क्या होगी यहां पर एल एक्स एलन क्या है नेच्रल लोग दित्थम नेच्रल लोग के लोग अब इसकी रेविशन क्या होगी यह पहले तरह लैट कि वाइज कोल टू एलन एक्स और डी वावर डी एक्स अब यहां पर जब हम लोग ने एलन एक्स का लोग नेना है तो वो डिवाइड में चला जाएगा जो भी मारे पावल यहां पर एक्स है तो वान ओवर एक्स हो जाएगा दी ओवर डी एक्स अलन एक्स इस इक्वल टू वान ओवर एक्स यहां पर एलन एक्स इस वर्टी वान ओवर एक्स मारे पास यह तो यह हो गया हमारे पास नेच्वर लोग में थाम की डेरिवेशन अब होप सो आपको समझ आ पही होगी अब एक चीज़ याद रखने आपने आगी प्रवर हमारे पास है तो इसकी जगह अगर टू एक्स होगा या एक्स के ओड़ होगा तो वहसी होजएगी पिर उसका अलंडा से लिना पड़ेगा यहां पHappy हम लोग का अलायदा से लेगे जिसा मैंने यहां पर लिया हुए लेकिन जैसा के हम करने से पता चल जाता है की पावर वान होती है तो हम लोग यहां पर ज्यादा कन्फ्यूज नहीं होता है बलके ऐसी कह देते हैं के वन की कवल करके इसको इसलिए एक्स के कर दें लेकिन आप अगर करोगी तो आपको ज्यादा आसानी होगी और यहां पे मैंने जैसी किया है य एक्स केर यह यह वी आप तो यह पर को दिखाए जब एक्स की हो तब ही यह स्टैप कर लेना जब किसी और तब लिए ना इससे यह बड़े ने में असाने होगी यहां एगी तो आपको इतनी नहीं होगी और आप इसली कर लोगी मैंने आपको जितना देखा माच आपकी इंटेलिजेंट हो बहुत जल्दी एक बात को पिक कर लेती हो दूसरे नमबर पे यह एलन एक्स की है वान ओवर एक्स अब जो आपके पेपर में कोस्टन आया हुआ है वह यह है यहां पे यह बड़ी वैलियों आगे आपने इस इस पर कंफ्यूज नहीं हो ना कि हाइलला यह पता नहीं क्या है हमने तो यह पड़ा है नहीं इसको आपने स्पोस्ट करना है एक्स के एक्वल और सिंपल जैसे यह हो गया y is equal to ln x यह हमारा पास बन गया अब हम क्वेस्टन करते हैं जो क्या y is equal to ln 3x-1 यहां पर क्या होगा डी वाई ओवर दी एक्स दी ओवर दी एक्स आगे क्या एलन 3x-1 तो यहां पर हो जाएगी यह भी आपने स्पोस्ट के एक्स के एक्स के इक्वल तो आप पगार कोई सोचे समझें 3x-1 को नीचे ले जाएंगे आज असे के आपने 3x दो होता है ना हर जितना भी आपके पास अपने एक्स की डेरिवेशन लेते रहना अब देखो आपने अभी सिरक एलन के लिए एक्स की डेरिवेशन को नहीं हाथ लगाया आपने इसको भी एक दफार तश्च करना होता है और हर क्वेस्टन में करना है वह एक्सपनेंशल फुक्शन में लोगरिथम में में साइन सीटे में को सीटे में हर किसी में तो यहां पर 3x माइनस वान हो जाएगा आनवर 3x माइनस वान और यह इसकी हो जाएगा दी ओवर डी एक्स 3x माइनस दी ओवर डी एक्स वान यह ओके जासा के x की डेरिवेशन है वान तो 3 साथ है तो 3 वान हो जाएगी जो के 3 के एकवल होती है माइनस यह कॉंस्टेंट है वान कॉंस्टेंट की मेंशे डेरिवेशन यादफ में जीरो होती है बस और यह 3 तो आज अगर 3 ओवर 3x माइनस वान मैंने आज आपको बताया एक्सपनेंशल फुक्शन का फार्मूला और यह लोग का फार्मूला लोग दित्थम का यह भी दो फार्मूले जो आपने को सिरा साइन चीटे के साथ याद करने अब मैं आपको बता रही हूं कि एक मारे पास फॉंक्शन है एफ एक्स एक्वल टू प्री अंडरूट एक्स के यह हमारे पास है यहां पर वाई भी ले लो अगर जैसे यहां पर थ्री एक्वल हो जाएगा जैसे अगर यहां पर फॉर हो जाएगा तो वान ओवर फॉर की फाइफ हो जाएगा लेकिन अगर ऐसे होगा तो वह हम लोगे वान ओवर टू के इकवल अब यह वान ओवर थ्री गेवल एक्स के यह प्रॉस वान ओवर थ्री यह बन जाएगा फूबत थ्री अब हमने इसकी डेविशन देनिया डी वाइवर दी-एक्स डी ओवर दी-एक्स x 2 by 3 2 by 3 multiply साथ हो जाएगा और x के साथ क्या हो जाएगा minus 1 power में हो जाएगा minus 1 x 3 2 minus 3 इसका LCM लिया जो यह 2 by 3 x minus 1 over 3 अब जब यह x नीचे जाएगा तो इसकी power plus में आ जाएगी 2 over 3 x 1 over 3 या जैसे यह बनी हमारे पास यह थी हम लोग ऐसे बना देंगे इसको यह हमारे पास मैंने आपको बताया कि अगर यहां ऐसे हमारे पास कोई value आ जाए तो इसको कैसे हम लोगान में solve करना है तो इसकी बचे यहां पर लिख लेता है 1 over 2 तो वो क्वेशन हमारा खलत हो जाता है यहां पर 1 over 3 लिखना चाहिए आगे हमारे पास है साइन थिटा और कोस थिटा का साइन थिटा यह आपके पास पेपर में था यह भी question साइन थिटा कोस थिटा का मैंने आपको बताया था जहां पर कोस होगा को सिकंट होगा यह कोर यहां पर x साथ होगा तो हमेशे याद रखनाएं कैम चोर्ण कि धिर्यविशन के साथ हं मैंने सर्फंइन speaker मैंने साथ माइनन सीकेंट के साथ जैसे कोस के साथ माइने साह थिक्यंट के साथ माइनस थिकर साथ ही स्केंट में की माइनस सोरी माइनस को सिकंट स्केया रहे है तो अब यहां पर साइन साइन की आप हम लोगों ने लेनी है मैंने आपको साइन एक्स का बताया था कि साइन एक्स की डेरिवेशन होती है पोसे एक्स की डेरिवेशन अब यहां पर थ्री एक्स प्लस पाइब एक्स प्लस पाइब एक्स प्लस पाइब फूर जैसे मैंने पिछे लोग रिथा माले में किया है के आपने इसको एक्स समझना है कि जितनी भी पावर से इसी तरीके से आपने यहां भी इसको एक्स ही कहना है कि सारा एक्स है मारे पास वैसे साइन और य जैसे यह है मारे पास नहीं इसको करते हैं डी वावर डी एक्स साइन का था कोस साइन थ्री एक्स प्लस फाइब फॉर साइन के टेरीविशन हमारे पास होती है को साइन के रेखलेगे थ्री एक्सक्राइब बाइब फॉर और अब मैंने जैसे पहले लोग रिथा माले में भी एक्सपोनेंट में भी खाया कि आप इस की बीडेविशन नहीं नहीं होते हैं और जैसे हमें एक्स की डेरिवेशन पता होती है वान होते हैं तो हम लोग इसको जादा मजब बढ़ाते नहीं है इसलिए बस वान लिखके आगे सो पर क्योंकि वान के साथ मुल्टिप्लाय करेंगे सेम चीज तो बही यानि लेकिन यहां पर हम लोगों ने इसकी डे की लेंगे के साथ की करेंगे पाइब फूर के सांथ अब आप देखो यहां पर है एक्स एक्स की पावर होती है वान तो यह थ्री आजाएगा अनदों कि यह मारा सक्षार्ट से कॉंस्ट हमेरे पासे कॉंस्ट्वेस्ट अकॉस होती है जीरो थृ प्लेस जीरो फी और थृ ?, फाइबस यह आंसर आ जा जाएए तो आपके पर फार्मूला है मैंने आपको लिखके दियो मैं तो आप उसको देखके सोल्व कर सकती है आगे आपके एक क्वेस्टिन में यह था कि A is equal to 12 T square minus 24 T plus 8 अगर उसने का है D A over D T हम लोगोंने find करना है और हमें add T is equal to 0, 1, 2 यह हमें values दी कहीं है सबसे पहले हम लोगोंने क्या करना है D A over D T find करना है पहले हमारे पास यह वाय होता है यह होता है लेकिन यहां पर हमारे पास Y जो है वो A के equal है और X जो हमारे पास T के equal है तो यहां पर D over D T कर देंगे जैसे पहले हम लोग D over D X करते होते हैं D over D T 12 T square minus 24 T plus 8 उसका लगा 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 हम लोगोंने डायोर्शन मेंना है माइनस D over D T 24 T plus D over D T 8 आगे मारे पास X के साथ होता था अगर X की पावर 3 हो तो उसका derivation चाहता है यहां पर T की पावर square है तो T की पावर 2 है तो हमारे पास इसकी derivation क्या होगी वोगी 2 इदर आजाएगा 2 multiply होजाएगा 2 minus 1 minus 24 T जैसे X की होती है पावर मारे X अगर होता है तो उसकी derivation 1 होती है इसी जरीके से T की में 1 ही होकी constant की तो 0 होती है जिसमें पहले होताया गया है 24 T minus 24 यह हमारे पास आंसर आता है लिखती है आगे उसमें हमें कहा गया है T is equal to यह कि T is equal to 0, 1, 4 जो हमारे पास आंसर आया है D A over D T इसमें हम लोगों ने पहले हमें 0 पुट करना है T की जगह फिर 1 पुट करना है और फिर 2 पुट करना है और जो आंसर आएगा वह हम लोगों कहा देंगे कि यह हमारे पास आंसर 0 के थू अगर T 0 है T 1 है तो T 2 है वैल्यों हम लोगों कुट करेंगे 24 T minus 24 24 T minus 24 D T D A over D T अगे T is equal to 0 अगर 0 के equal है T तो यहां पर 24 0 minus 24 0 के साथ जब multiply करेंगे तो answer 0 आएगा minus 24 यह हो जाएगा minus 24 T is equal to 1 अगर T अगर T 1 के equal है तो हमारे पास क्या answer है अब T की जगा हम लोगों ने 1 put करना है minus 24 24 minus 24 यह जगर 0 के क्या अब हमारे पास है T is equal to 2 24 2 minus 24 48 minus 24 यहां पर 4 और 24 हमारे पास यह answer आएगा minus 24 0 और 24 यह हमारे पास इस वाले question का answer अगर अट्गल लूप तोपिक हम अगरे डिकस्कर यह न ही और हमारे पास था ऌनार्स यह वैल्यूश पूट करने वाला यह वालवuben अब हमारे पास है chain rule. एक मुझे यह confirm नहीं है कि मैंने आपके पेपर्स में देखा है कि वहाँ पे chain rule के मतलिक कुछ भी नहीं था. लेकि जैसे आपने का है कि बेसिक क्या आपका basic मैं था तो हो सकता है आपका यह हो chain rule. तो आज का हमारा हमारा जो क्लास ही बस वह यहीं तक थी और अगर कुछ आपको समझना है तो हम उसे discuss कर लेना WhatsApp में मैसिज कर लेना या कल की क्लास में बात कर लेना chain rule अगर आपके हुआ तो आप मुझे text कर देना तो फिर मैं आपको कल यह topic समझा दूँगी लाफिस